केले विरिवन दिखें इसके वराम 6.3 तिवराम 6.3 में क्या कहता है इफ आ ट्रांसवर्सल इंट्रसेक्ट तू लाइश तू लाइनस को सच यह पेर ओफ अल्टरनेट इंटीरें एंगल इसको माल लो एन यह एल और वो क्या कहरा है कि सब्सक्राइब यह वन मान लेता हूं यह 2 यह 3 और यह 4 तो क्या होता है यह आपको एक्चली ब्रूफ करना है कि M और N पैलर है तो हम कैसे कर सकते हैं वह देखो जड़ा है तो से पहले तो Given देखते हैं कि क्या है Given मान लो इसमें क्या है उसने बोला ही यह कि अल्टरणेटेटेटेटेटेट एंगल क्या है इक्वल है यहनि कि एंगल 2 और 3 इक्वलमान सकता हूं मैं Angle 2 एक्वल 2 एंगल 3 और तुप्रूव क्या करना है मुझे to prove करना है then the two lines are parallel यानि की M parallel to N यह हमें प्रूफ करना है clear तो देखो कैसे होगा प्रूफ बहुत easy है देखो यहाँ पर ध्यान दो अगर मैं इसको मान लूँ angle 5 4 यहाँ होगा था 5 यहाँ तो होगा ठीक है देखो क्या यह 2 और 5 इक्वल है एक लाइन यह जा रही है और एक लाइन यह 2 और 5 इक्वल है किस वज़े से इक्वल होंगे बताओ vertically opposite angles है इस वज़े से यह जाओंगे एक्वल है clear तो मैं यहाँ लिख सकता हूं angle 2 equal to angle 5 that is vertically opposite angles यह होगी बात क्या नहीं vertical opposite angles क्योंकि देखो दो लाइन है ऐसे intersect कर रही हो तो यह एंगल और यह एक्वल होता है समझ रहो ना यह vertically opposite है ऐसे यह और यह एक्वल होता है vertically opposite टीक है तो ऐसे यह और यह क्या होगा और angle 2 equal to क्या है angle 3 यह हमें क्या है given था भी उपर angle 2 और यह 3 क्या अगर मैं इसको first मान लूँ इसको second इसको मान लो first और इसको मान लो second तो from first and second देखो क्या आता है आपके पास left hand side equal है तो right hand side क्या होने वाली है equal होने वाली है तो इसका मतलब यहां पर मैं लिख सकता हूं कि angle 5 जो है वह angle 3 के equal होगा और यह 5 और यह 3 यह कौन से एंगल्स है पेर कौन सा है यह बताओ five or three का corresponding angles का ठीक है तो यानि कि corresponding angles equal आ गए मेरे पास और अगर corresponding angles equal आ गए तो इसका मतलब जो यह दो लाइंस है यह क्या होंगी पैदलर होंगी यह एक्जियम हमें हमने पड़ा भी था अभी ठीक है तो corresponding angles वाली एक्जियम थी और एक उसका उल्टा भी बताती थी हमें जो कि आपके पास 6.4 और एक्जियम थी देख लेना भी जब मैंने करवाई है समत्रे वह इतनी बात या नहीं तो आप क्या लिखोगे दे यार कि corresponding angles क्लियर एंड बाए जो एक्जियम 6.4 को मैं बोल सकता हूं कन्वार्स ओफ तो बाए या तो यहां लिख दो एक्जियम 6.4 लेकिन यह पेपर में आपको ध्यान में रहे नहीं भी नहीं यह कुण से नंबर था ठीक है या फिर और कन्वार्स ओफ को पॉस्पॉंडिंग अंगल एंगल एक्जियम क्योंकि कॉर्सपॉंडिंग एंगल एक्जियम वाली कौन सी थी हमारी एक्जियम 6.3 और उसके कन्वार्स वाली थी 6.4 ठीक है यह चीज लिखना चाते हो तो लिख देना नहीं तो यहां जब आप लिखोगो ना कि देयर कोस्पॉंडिंग एंगल तो ठीक है ओके थैंक यू